नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है DK_general_studies में। आप सभी के लिए यहाँ पर hostel warden एवं पटवारी के लिए हिंदी का क्लास वन लेकर आया हूँ, जो कि दोनों एग्जामों में दस-दस प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट रहता है। इसमें आपका हिंदी सरल पूछा जाता है, तो आपका यहाँ पर स्कोरिंग रहेगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप छात्रावास अधीक्षक एवं पटवारी की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं छात्रावास अधीक्षक से एवं पटवारी से, तो उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ Teligram ग्रुप का लिंक नीचे दे गए उसको भी ज़रूर से ज्वाइन करिए। तो आइए इधर क्लास की तरफ बढ़ते हैं। आपके लिए यहाँ पर बीस इंपॉर्टेंट MCQ प्रश्न लेकर आया हूँ, तो चलिए यहाँ पर वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पर आइए देखते हैं, सबसे पहला जो प्रश्न है आपका कंठस्थ ध्वनि का उदाहरण है, तो और है, ए है, क है, त है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, जो कि और है। जितने भी यहाँ पर प्रश्न है बहुत ही सिलेक्टेड प्रश्न है, आपके व्यापम का कोई भी एग्जाम में आने की संभावना है, तो आप अच्छे से देखिए, अच्छे से पढ़ते जाइए। दोस्तों आप कंप्यूटर का क्लास नहीं देखे होंगे तो आपको नीचे मिल जाएगा, दो क्लास मैंने यहाँ पर बता दिया है, फिफ्टी फिफ्टी प्रश्न यहाँ पर, पचास पचास प्रश्न, तो जाकर नीचे लिंक मिल जाएगा, जाकर जरूर देखिए। साथ ही साथ पटवारी का ओल्ड पेपर एवं छात्रावास अधीक्षक का ओल्ड पेपर जो कि 2014 और 2016 का नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए जो दूसरा प्रश्न है, सही वर्तनी वाले शब्द चुनिए। तो यहाँ पर चार शब्द दिया है, तो इसमें से सही कौन सा आपको गेस करना है, चुनना है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, शारीरिक, ये क्या यहाँ पर आपका सही है। अगला प्रश्न है, मतैक में कौन सी संधि है? तो दीर्घ है, यण है, गुण है या वृद्धि है। तो तीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वृद्धि हो जाएगा, डी, जो कि इसका सही आंसर होगा। तो यहाँ पर आइए संधि के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं कि संधि यहाँ पर तीन प्रकार के होते हैं, आप सभी को मालूम होगा, जिसमें पहला आपका है स्वर संधि, दूसरा आपका व्यंजन संधि और तीसरा आपका है यहाँ पर विसर्ग संधि। तो इस तरह से यहाँ पर तीन प्रकार के संधि होते हैं। और वृद्धि संधि जो है यहाँ पर, जिसका आंसर आया है मतक का, तो वृद्धि संधि वह संधि होता है जो कि यहाँ पर आपके जितने भी ऐसा शब्द जिसमें आय की मात्रा हो और आपका औ की, अगर ऐसे शब्द अधिकांश मिलते हैं तो आप मान के चलिए वह यहाँ पर क्या कौन सा संधि होगा, आपका वृद्धि संधि। तो जो वृद्धि संधि है इसको आप आसानी से पहचान सकते हैं। अधिकांश में यहाँ पर आई की मात्रा और औ की मात्रा यहाँ पर आती है, मतलब जान लीजिए वह वृद्धि संधि है। यह एक पहचानने का क्या है, तरीका है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
दसमुख में कौन सा समास है? तो कर्मधारा समास है, द्विगु समास है, बहुव्रीहि समास है या डी है तत्पुरुष समास। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, बहुव्रीहि समास। तो आइए यहाँ पर थोड़ा सा समास के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पर दसमुख है, दस है जिसके मुख, तो यहाँ पर सीधा सीधा ऐसा समास जो किसी तीसरे की तरफ इशारा करता हो या जिसका अर्थ यहाँ पर जिसका अर्थ है तीसरे की तरफ जाता हो, वह सभी क्या है यहाँ पर बहुव्रीहि समास है। जैसे कि इसमें दस है जिसके मुख, तो वह रावण के हैं, तो इस तरफ से इसका यहाँ पर समास विग्रह किया जाता है। और यहाँ पर समास जो होता है आपका जो समास है तो टोटल छः प्रकार के होते हैं। आप सभी को मालूम होगा समास कितने प्रकार का होता है, छः प्रकार। तो आप देख सकते हैं, तो उसमें एक बहुव्रीहि है जो समास होता है जिसके दोनों पद में किसी तीसरे की ओर संकेत करता है। बहुव्रीहि समास ऐसा होता है कोई भी जो शब्द है या वाक्य है तो उसमें अर्थ कोई तीसरे की तरफ इशारा करता है, जैसे दसमुख, तो यहाँ पर दूसरे की तरफ है नीलकंठ है, पीताम्बर है, तो इस सब क्या है बहुव्रीहि समास के क्या है उदाहरण है। तो चलिए अगला जो क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कन्यादान में कौन सा समास है? तो यहाँ पर कन्यादान में बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है, द्विगु है या कर्मधारा है। तो इसको करेक्ट आंसर पाँच का यहाँ पर बी हो जाएगा, तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर कन्यादान का क्या हो जाएगा समास, कन्या का दान, कन्या का दान, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तत्पुरुष। वो भी कौन सा तत्पुरुष? तो जितने भी शब्द में यहाँ पर का शब्द आता है तो वह क्या होता है संबंध तत्पुरुष समास हो जाता है। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। तत्पुरुष समास में भी अंदर से पूछा जाता है कि कौन सा तत्पुरुष समास है, तो ये कौन सा है आपका तत्पुरुष समास में संबंध तत्पुरुष समास है कन्या का दान करना। अगला है दशानन किस प्रकार का शब्द है? तो रूढ़ है, यौगिक है, योग रूढ़ है, मिश्रित। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, योग रूढ़ है दशानन। तो यहाँ पर आइए योग रूढ़, तो योग रूढ़ किसे कहते हैं? योग रूढ़ उसे कहते हैं जो अपने अर्थ को छोड़कर, जो अपने अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ या दूसरे की तरफ अर्थ प्रकट करता हो, उसे क्या बोलते हैं यहाँ पर योग रूढ़। तो आप मान के चले यहाँ पर जितने भी योग रूढ़ शब्द है वह बहुव्रीहि समास के लगभग उदाहरण होते हैं। जितने भी बहुव्रीहि होते हैं वो सब क्या होते हैं यहाँ पर योग रूढ़ होते हैं। तो आप मान सकते हैं कि बहुव्रीहि समास जैसे ही यहाँ पर आपका योग रूढ़ होता है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना, जो तीसरे की ओर इशारा करता है तीसरे अर्थ यहाँ पर प्रकट करता हूँ। अगला है रेलगाड़ी शब्द क्या है? तो तत्सम है, देशज है, विदेशज है, संकर है। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। रेलगाड़ी शब्द क्या है? संकर है। ऐसा शब्द संकर शब्द किसे कहा जाता है? तो ऐसा शब्द जो दो शब्दों से मिलकर या दो नए शब्दों से मिलकर यहाँ पर बना होता है।
जैसे कि दो अलग अलग शब्दों से मिलकर, जैसे कि आपका रेल और गाड़ी, तो दो यहाँ पर अलग अलग शब्द है, तो उसको यहाँ पर क्या बोला जाता है? रेलगाड़ी, या जो रेलगाड़ी है उसको यहाँ पर संकर शब्द कहा जाता है। नेक्स्ट है, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो उत्पत्ति के आधार पर यहाँ पर शब्द के चार भेद होते हैं। आठ का जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? चार, जिसमें पहला है तत्सम है, दूसरा आपका तद्भव, तीसरा आपका देशज और चौथा आपका क्या है यहाँ पर? विदेशज। तो इसको आप जरूर ध्यान रखिए, चौथा क्या है आपका? विदेशज। तो उत्पत्ति के आधार पर आपके शब्द के कितने भेद है यहाँ पर? चार प्रकार या चार भेद होते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो सूर्याणी है, सूर्य है, सूर्यो है या सूर्याई। तो उसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, सूर्य। आप सभी को मालूम होगा स्त्रीलिंग पुल्लिंग यहाँ पर जो शब्द होते हैं, तो जो यहाँ पर पुल्लिंग जो पुरुषों के लिए होता है और स्त्रीलिंग जो महिलाओं के लिए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य, सूर्य का। अगला है, भाववाचक संज्ञा बताइए। तो दस का यहाँ पर लड़कापन है, लड़काई है, लड़कपन है, लड़काईपन है, तो उसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, लड़कपन। तो दस यहाँ पर अर्थ की दृष्टि से जो संज्ञा पांच प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के? पांच प्रकार के, वो भी किस हिसाब से? अर्थ के हिसाब से संज्ञा के प्रकार। तो यहाँ पर पांच प्रकार होते हैं, आप देख सकते हैं कौन कौन सा प्रकार है। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द बहुवचन है? तो माता है, प्राण है, लड़का है, किताब, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, प्राण, जो कि बहुवचन शब्द है। बहुवचन ऐसा शब्द है जो ज़्यादा शब्दों के लिए या ज़्यादा मात्रा में जो शब्द है उसको बोला जाता है तो उसको बहुवचन बोलते हैं। एक वचन मतलब एक ही बार में जो एक शब्द में बोला जाए वह एक वचन होता है। तो इस तरह पर एक वचन बहुवचन, तो प्राण ऐसा शब्द है जिसको बहुवचन में ही हमेशा प्रयोग किया जाता है। बारहवां नंबर, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो गिदड़िंग है, गिदड़नी है, गिदड़ी है या गिदड़िया, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर गिदड़ी हो जाएगा, जो कि गिदड़ का क्या होगा? स्त्रीलिंग होगा। अगला प्रश्न है, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? तो कर्म है, संप्रदान है, अपादान है, अधिकरण। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, अधिकरण है। वृक्ष में क्या बैठे हैं? पक्षी। तो यहाँ पर तेरह का मैं थोड़ा सा डिफिनेशन बता दूं तो जो हिंदी में कारक की संख्या आठ होती है, आप सभी को मालूम होगा। हिंदी में प्राय कारकों की संख्या कितने होती है? आठ प्रकार के कारक होते हैं। तो आइए इसमें जो आपका जितने भी पर है, ऐसा शब्द जिसमें जिस वाक्य में पर और मैं आता हूँ, आपको यहाँ पर मैं बता दूँ जिसमें पर और मैं आता हूँ वह सभी क्या है यहाँ पर अधिकरण है। तो वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस तरह से वाक्य में क्या आएगा? अधिकरण शब्द आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कौन सा कारक है? तो करण है, अपादान है, संप्रदान है, कर्म। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका चौदह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, संप्रदान। चौदह का यहाँ पर कौन सा आ जाएगा? संप्रदान। तो यहाँ पर जो कारक है संप्रदान कारक, जिसमें यहाँ पर आपका के या जो शब्द है के लिए या आपका को इत्यादि जितने भी यहाँ पर शब्द हैं जो भी इसके बीच में आता है आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर संप्रदान कारक हो जाएगा। जैसे गरीबों को वस्त्र दो, गरीबों के या गरीबों के लिए, तो इस तरह के शब्द में क्या आता है? संप्रदान आता है, जो किसी को देने का भाव प्रकट हो। अगला है नागर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो नगर है, चतुर है, ढोल है, ग्रामवासी। तो नागर का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा आपका चतुर। दोस्तों अगर आप अपने पटवारी भर्ती एवं छात्रावास की योग्यता या सिलेबस वाला वीडियो नहीं देखे होंगे तो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, जाकर वहां से आप जरूर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलहवां नंबर, यहाँ पर उद्धत का विलोम शब्द होगा तो सौम्य है, सांख्य है, उत्तम है, कोमल। तो उसका सही आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। उद्धत का विलोम क्या हो जाएगा? सौम्य। अगला प्रश्न है जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंगल में लगने वाले आग को कहते हैं तो जठरानल, दवानल, बड़वानल या काम नल। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर दवानल हो जाएगा, जो कि जंगल में जो आग लगता है उसको क्या बोला जाता है? दवानल। अगला यहाँ पर अगला क्वेश्चन है जो हमेशा रहने वाले को कहते हैं तो आपका शाश्वत है, समसामयिक, प्राणदा या पार्थिव। तो उसका सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आपका शाश्वत। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन से विराम चिन्ह नहीं है? तो अल्प विराम है, आप सभी को मालूम होगा, पूर्ण विराम है, उसके बाद निर्देशक चिन्ह है। तो इसमें से डी हो जाएगा, जो कि अवतरण क्या है यहाँ पर आपका विराम चिन्ह नहीं है। अगला प्रश्न है यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। तो सरल वाक्य है, संयुक्त है, मिश्रित वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर बीस का यहाँ पर हो जाएगा, सी हो जाएगा, मिश्रित वाक्य है, जो कि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो यहाँ पर अवश्य सफल हो जाओगे। तो जो वाक्य है यहाँ पर जिसमें भी यदि हो आपका, या अगर हो, तो हो, या जैसा वैसा, ऐसा आपको शब्द में या वाक्य में मिल जाए, वो सब क्या है यहाँ पर मिश्रित वाक्य कहलाते हैं। अगला प्रश्न है जो कि हो सकता है राम का काम बन जाए, इसमें कौन सा यहाँ पर वाचक है? तो निषेधवाचक है आपका, प्रश्नवाचक, संदेहवाचक या आज्ञावाचक। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? संदेहवाचक इसमें आ जाएगा। किसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संदेहवाचक। अर्थ के आधार पर, यहाँ पर अर्थ के आधार पर आपके वाक्य के आठ भेद होते हैं। यह वाक्य है तो आठ भेद होते हैं, और जिसमें संदेह का मतलब यह होता है जिसमें संभावना हो या संदेह हो, वह सभी इसमें क्या हो जाता है आपका संदेहवाचक वाक्य बन जाता है। तो इस तरह आपके यह हिंदी के क्लास है जिसमें लगभग 21 प्रश्न मैंने बताया। कंटिन्यू आपको हिंदी का आपको प्रश्न आपके यहाँ पर कंप्यूटर के प्रश्न, जीएस के प्रश्न, छत्तीसगढ़ के प्रश्न एवं करंट के प्रश्न इत्यादि सिलेबस वाइज आपको टॉपिक वाइज यहाँ पर कराया जाएगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।